DIP diet के तीन स्टेप हैं। स्टेप वन, बारह बजे तक आपको सिर्फ और सिर्फ तीन से चार तरह के फल खाना है based on your body weight. मान लीजिए मेरा बॉडी वेट 70 केजी है, 70 KG into ten that become 700 grams, कम से कम 700 ग्राम। और अगर आप डायबिटीज़ पेशेंट हैं तो मीठे फल तो ज़रूर खाइए, जैसे आम है या फिर केला, चीकू, अंगूर ज़रूर खाइए। सो 700 gram minimum based on my weight, और मैक्सिमम कितना, जितना ज़्यादा खाएंगे उतना अच्छा। लेकिन 12 बजे तक कुछ और नहीं खाना है, ना ब्रेड, ना पास्ता, ना पराठे, ना चाय, ना बिस्किट। मैं भूखे रहने नहीं बोल रहा हूँ, इनफैक्ट आप ज़्यादा खाइए बट फल खाइए। ये है स्टेप वन। स्टेप टू, जब भी कभी आप लंच और डिनर के लिए बैठेंगे आप हमेशा दो प्लेट लेके बैठेंगे, प्लेट वन और प्लेट टू। प्लेट वन में तीन से चार तरह की कच्ची सब्जी, ऐसी सब्जी जो आपको लगता है आप कच्चा खा सकते हैं, टमाटर, खीरा, मूली, गाजर, ककड़ी इत्यादि। And total quantity should be your body weight into five. मान लीजिए मेरा बॉडी वेट सेवेंटी के जी है into five, that becomes three fifty grams. कम से कम इतना तो होना ही चाहिए। इतना प्लेट वन खाने के बाद अब प्लेट टू को हाथ लगाएंगे। प्लेट टू क्या होगा? कन्वेंशनल डाइट, जो भी आप घर में खाते आए हैं, रोटी, सब्जी, दाल, चावल, इडली, डोसा, जो भी आप ट्रेडिशनली खाते आए हैं वही खाएंगे और खूब खाएंगे। लेकिन पहले प्लेट वन ख़त्म करने के बाद तभी प्लेट टू टच कर सकते हैं। लंच में भी ये करना है और डिनर में भी ये करना है, और डिनर हमेशा आठ बजे से पहले ख़त्म कर लेना है। ये तो हो गया स्टेप टू। अब step three, the final step. सिर्फ दो ही चीज़ों को अवॉइड करना है। नंबर वन, ऐसी चीज़ें जो जानवरों से निकलती हों, जैसे जानवरों से निकलने वाली चीज़ें कौन सी होती हैं, जैसे चिकन है, अंडा है, या फिर फिश है, या फिर डेयरी प्रोडक्ट्स हैं। और दूसरी चीज़ जो फैक्ट्री से निकलती हो, जैसे बिस्किट है, ब्रेड है, या फिर नमकीन है, इस तरह की चीज़ों को अवॉइड करना है। ये तो अवॉइड करने वाली लिस्ट है। और जिन चीज़ों को आपको लेना है वो है जैसे कि पूरे दिन भर में अगर आपको कुछ ना कुछ स्नैक्स लेना है तो उसमें नट्स हैं, स्प्राउट्स हैं, मुट्ठी भर, या फिर फ्रूट्स तो पूरे दिन भर भी खाइए बारह बजे के अलावा। और सबसे इम्पॉर्टेंट कि रोज़ आप कोशिश कीजिए कम से कम तीस चालीस मिनट धूप में बैठें। That is the most important thing. तो ये है टोटल DIP Diet. अगर ये DIP Diet कल से चालू करेंगे तो it takes about seventy two hours to be free of diabetes medication. Diabetes को रिवर्स करने के लिए most for most people it takes about three days only. मतलब तीसरे दिन तक आपकी मजबूरी हो जाएगी कि डायबिटीज़ की दवा दवाइयों को ज़ीरो करना, या अगर आप इंसुलिन पे हैं तो इंसुलिन को एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट घटाना, नहीं तो आप हाइपोग्लाइसेमिक स्टेज में चले जाएंगे and that can be dangerous.
तीन से सात दिन के अंदर अंदर आपका ब्लड प्रेशर कम होने लगेगा, यानी कि ब्लड प्रेशर की मेडिसिन से भी पीछे छूटने लगेगा, कोलेस्ट्रॉल नॉर्मलाइज हो, हो जाएगा, इंटेस्टाइनल डिसऑर्डर गायब हो जाएंगे, कॉन्स्टिपेशन गायब हो जाएगा। एक महीना लगता है ओबेसिटी को कंट्रोल करने में, यानी कि एक महीना के अंदर 10% weight reduction for obese patient and heart disease में, एंजाइना में बेनिफिट मिलेगा एक महीने में, यानी कि एक महीने के अंदर हार्ट डिजीज़ वैनिश होने के अबाउट 90% चांसेस हैं। दो महीने के अंदर थायराइड गायब हो जाएगा, यानी कि थायराइड के मेडिकेशन पे अगर आप हैं तो मेरी रिकमेंडेशन है कि हर महीने थायराइड चेक कराइए, क्योंकि आपको थायराइड की मेडिसिन को टेपर डाउन करना है, अदरवाइज आपका हाइपोथायराइड हाइपरथायराइड में कन्वर्ट हो जाएगा। छः महीने लगेंगे अगर आप कैंसर के पेशेंट हैं, अर्थराइटिस के पेशेंट हैं, अस्थमा के पेशेंट हैं, तो रिलीफ मिलने में, कंफर्ट पाने में आठ महीने, नौ महीने से लेके बारह महीने तक लग सकते हैं अगर आप किडनी पेशेंट हैं, लिवर फेलियर के पेशेंट हैं या कोई स्किन डिसऑर्डर है। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि जैसे ही आप DIP diet start करेंगे उसी दिन से आपको बेनिफिट दिखना, एहसास होना शुरू हो जाएगा। आपको अगले दिन से या उसी दिन से मेडिसिन को टेपर डाउन करना आपकी मजबूरी हो जाएगी। So this is a DIP diet and ये ना केवल किसी भी लाइफस्टाइल डिजीज से आपका पीछा छुड़ा सकता है, पीछा छुड़ाने में हेल्प कर सकता है, बल्कि दवाइयों से भी आपको मुक्ति दिला सकता है।